All right, so hi guys, welcome to the video. And आज का जैसे टॉपिक मैंने बताया fibonacci extensions होने वाला है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपने fibonacci retracements का वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो देखो, because fibonacci retracements को समझना बहुत जरूरी है, अदरवाइज ये STRATEGY आपको अंडरस्टैंड आप समझ नहीं पाओगे। तो फिबोनाची टूल को हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं एंड ये इस टूल की सेटिंग्स रहेंगी। आप इन सारी सेटिंग्स को प्लीज कॉपी कर लो या अभी स्क्रीनशॉट ले लो। ओके, I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है। एंड now starting off की STRATEGY को यूज कैसे करना है, सीधा पॉइंट पे आते हैं। सबसे पहली चीज, इसको you, use कब करना है? हम लोग एक्सटेंशंस को कब यूज करेंगे? एक्सटेंशन को यूज करेंगे जब मार्केट ALL TIME HIGH पर होगा, एटीएच। हम लोग इसको तब यूज करेंगे जब मार्केट में ट्रेंड रिवर्सल आएगा फॉर न्यू टारगेट्स। नीचे के लेवल पर ज्यादा टारगेट्स प्राइस एक्शन के साथ साथ इनको आप मिला करके यूज कर सकते हो ज्यादा टारगेट्स के लिए जब मार्केट में एक ट्रेंड पलटता है, तो वो मैं आपको यूज करके दिखाऊंगा। ये दो चीजों के लिए हम लोग इस टूल को यूज करते हैं। अब एक्सटेंशन को यूज करने का गाइज एक तरीका थोड़ा सा डिफरेंट मैं आपको, अ, बोलूंगा कि इसका थोड़ा सा तरीका एक डिफरेंट होता है। कैसे, अभी समझाता हूं मैं आपको। ऑल राइट, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जब मार्केट एटीएच पर है यानी कि ALL TIME HIGH पर है, उस सिचुएशन में आपको इसे कैसे यूज करना है। तो इसका क्राइटेरिया वन रहेगा कि अगर मार्केट साइडवेज था, लेट से आज ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर है, आज अगर मार्केट साइडवेज है तभी मैं fibonacci extension अप्लाई करूंगा एंड अगले दिन उसको यूज करूंगा ताकि ट्रेंड में मैं टारगेट्स लगा सकूं। ऑल राइट, तो अगर मार्केट ने एक दिन पहले ट्रेंड कराया तब हम लोग फिबोनाची को उतना ज्यादा यूज नहीं करेंगे। ऑल राइट, फॉर एग्जाम्पल यहां पर अगर मैं देखता हूं over here, this is a sideways market, right? In this case I will be using all time high strategy and fib fib extension, sorry fibonacci extension मैं यहां पर यूज करूंगा। ओके, अब यूज कैसे करना है ये क्वेश्चन आता है गाइस। तो जैसा मैंने बोला था इसको थोड़ा सा डिफरेंट यूज करना है। उसमें ये है कि अगर अप ट्रेंड होता है तो हम लोग फिबोनाची कैसे अप्लाई करते हैं, स्विंग के लो से स्विंग के हाई तक, राइट। लेकिन ये बात होती है रिट्रेसमेंट में, जब हमको साथ में ट्रेड लेना है। एक्सटेंशंस में आप उल्टा करोगे, आप हाई टू लो अप्लाई करोगे। ओके, अगर अप ट्रेंड है तो high to low, down trend है तो low to high. Got it? उल्टा अप्लाई करना है हमको इसमें। तो अब ये किस टाइप का ट्रेंड है ओवरऑल, यहां पर मार्केट कैसा है, ऊपर की तरफ के हमको टारगेट्स चाहिए, तो हम लोग कैसे अप्लाई करेंगे इसको, हाई टू लो, उल्टा अप्लाई करेंगे हम लोग इसको। Okay, so first click would be here at this high point, and the second click would be lowest level, lowest level जो भी है उस दिन का, वहां पर मेरा सेकंड क्लिक लगेगा। तो यहां से अब ये जो 100% का लेवल है, इसके ऊपर दो लेवल्स आपको आते हुए दिखेंगे। अगर आपने वो सारी सेटिंग्स जो मैंने बोला है कॉपी कर ली है तो क्या क्या लेवल्स, 1.328 जो कि इसका एक्सटेंशन है एंड 1.618 जो कि इसका एक्सटेंशन है। तो ये दो बहुत ज्यादा क्रूशियल लेवल्स आ जाते हैं। I hope आपको अच्छे से समझ आया मैंने क्या बोलने की कोशिश करी है। अगर समझ में नहीं आए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, इन दोनों को एज लेवल्स आपको कंसिडर कर लेना है। एंड यहां पर आपको, अ, एटलीस्ट banknifty कर रहे हो तो थर्टी, थर्टी पॉइंट्स ऊपर थर्टी पॉइंट्स नीचे का एक रेंज बना लेना है। मतलब क्या, यहां पर प्राइस आ रही है 38,951, तो ऊपर की तरफ 38,981 एंड नीचे की तरफ 38,921। ये आप प्रॉपर एक रेंज बना लोगे, ये प्रॉपर आप एक रेंज बना लोगे, अ, 38,921। ये पूरी रेंज बहुत ही ज्यादा क्रूशियल लेवल ऑफ resistance रहने वाली है फॉर द नेक्स्ट डे। इस तरीके से आपको इसे यूज करना है। अब आप देख सकते हैं नाउ, uh, सबसे पहले हम इस वाले लेवल की बात कर लेते हैं। इसको हम लोगों ने एज अ मेजर resistance बनाया है। ये वाले लेवल को 1.328, राइट, 1.328 पहला हमारा लेवल था। तो 1.328 के 30 पॉइंट्स ऊपर और 30 पॉइंट्स नीचे। अब आपको दिख रहा होगा कि क्यों मैंने बोला 30 पॉइंट्स का बफर रखना है। Just have a look how, uh, what do you call it, accurate this will work. ये 30 पॉइंट्स का रूल आपको banknifty में याद जरूर रखना है। तो इस लेवल से 30 पॉइंट्स ऊपर और 30 पॉइंट नीचे रेंज बनाई। जैसे ये ब्रेक होता है आपका यहाँ पर बाय एंट्री जनरेट होता है। ये आप एज अ टारगेट 1 रखेंगे, फिर टारगेट 2 एंड टारगेट 3 अचीव होने के चांसेस बहुत ज्यादा इजी हो जाएंगे। इस तरीके से आपको strategy को यूज करना है। ऑल राइट, I hope आपको अच्छे से समझ आया होगा मैंने क्या बोला। एक बार मैं आपको इसको और यूज करके दिखाता हूं। Let's talk about this point. अब यहां पर मार्केट ओपन हुआ था somewhere around here, right, over here. तो ये भी एक दिन, uh, साइडवेज टू बुलिश था, बट क्योंकि ये मूवमेंट बहुत ज्यादा अच्छा नहीं था and towards the end of the day काफी लगभग, uh, 20% जो मूवमेंट था वो वापस रिट्रेस कर गया था मार्केट। तो हम यहाँ पर भी इसको अप्लाई करेंगे। अब ये ऊपर की तरफ का मूवमेंट है तो अप टू डाउन हम लोग इसको बनाएंगे। अब रूल आपको याद रखना ही है, 30 पॉइंट्स अप 30 पॉइंट्स डाउन, दोनों रेजिस्टेंसेस का। तो पहला resistance ये है, इसका 30 पॉइंट्स अप हो गया लगभग ये, एंड 30 पॉइंट्स नीचे हो गया लगभग ये पॉइंट, राइट। ये प्रॉपर मेरी थर्टी, अ, सिक्सटी पॉइंट्स की मेरी पूरी रेंज बन गई। आप यहाँ पर देख सकते हो 32 से 93, प्रॉपर 60 पॉइंट्स के यहाँ पर मैंने रेंज बना ली। अब यहाँ पर ये ब्रेकआउट आता है जैसे ही तो मेरा टारगेट वन बनेगा ये, और जब तक ये ब्रेक नहीं आता फिर अगर मैंने ये मूवमेंट मिस कर दिया तो मैं इसके ब्रेक का वेट करूंगा एंड then next target लूंगा। If the market opens below 1.328, ये कुछ माइनर चीजें जो आपको याद रखनी है। सबसे पहली चीज हो गई 60 पॉइंट्स का आपको रेंज बनाना है। सेकंड चीज ये हो गई कि अगर मार्केट 1.328 के नीचे ओपन होता है, अगर मार्केट 1.328 के नीचे ओपन होता है, इसके तो ऊपर ओपन हो रही है, हो ही रहा है, गैप अप ओपन हो रहा है, 1.328 के नीचे ओपन हो रहा है आपको, तो 1.618 जो बनेगा लेवल, जो 1.618 बनेगा उस पर 60 पॉइंट्स की रेंज नहीं बनेगी। ये जो रेंज है ये 60 पॉइंट्स की नहीं बनेगी। इस केस में ये रेंज आप max to max twenty two, uh, fifteen to twenty points की आप यहां पर बनाओगे। ज्यादा बड़ी रेंज यहां पर आपको बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दिस रेंज, क्योंकि मार्केट यहां पर नीचे ओपन हुआ 1.328 के 30 पॉइंट्स की ये रेंज बनी, ऊपर वाली रेंज 15 पॉइंट्स की अगर हम लेते हैं so then that would be लगभग लगभग, अ, हाँ 30 पॉइंट्स के आसपास आप इस रेंज को बनाते हो। ये ब्रेकआउट आया, यहां से आपका ये टारगेट वन रहेगा, ये टारगेट टू रहेगा। आई होप आपको समझ आ गया। नहीं समझ आया तो प्लेबैक करके इसको दो बार देखो कम से कम, ताकि आपको अच्छे से वीडियो को, आपको अच्छे से स्ट्रैटेजी समझ आ जाए। थोड़ी सी कॉम्प्लिकेट हो जाती है कभी-कभी, बट इसको यूज करना बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है ALL TIME HIGH के टाइम पर। ऑल राइट, तो साइडवेज मार्केट में यूज करना है, क्राइटेरिया क्या क्या है, साइडवेज मार्केट में इसको यूज करना है एंड इसको ऑपोजिट लगाना है, ऑपोजिट टू ट्रेंड। मतलब अगर ट्रेंड लो टू हाई है, अप ट्रेंड है, तो आपको high to low fibonacci apply करना है। एंड थर्ड थिंग, अगर मार्केट 1.328 के नीचे ओपन होता है तो आपको 1.618 पर, सो 1.618 पर आपको कितने रुपए की रेंज बनानी है, 15 टू 30 पॉइंट। ये आप, ये आपकी चॉइस है, आप कितनी भी बड़ी रेंज बना सकते हो। ऑल राइट, नाउ 20 पॉइंट 25 पॉइंट की बना लो, that would be perfect. And अगर मार्केट 1.618 के ऊपर ओपन, अ, 1.328 के ऊपर ओपन होता है तो फिर आप 1.618 को वही 60 पॉइंट की रेंज बनाओगे, जैसे कि हम लोगों ने इस लेवल को बनाया। आई होप आपको अच्छे से समझ आ गई मेरी बात। और अभी हम लोग बैक टेस्ट करेंगे तो आपको और बेटर समझ में आ जाएगा। All right, now let's talk about a situation like, uh, all right, तो यहाँ पर तो ट्रेंडिंग मार्केट है and, uh, all right, so over here there is this kind of a small trend, but क्योंकि यहाँ पर प्राइस एक्शन नहीं मेरे को गाइड कर दिया होगा in this situation, price action ही था ऊपर, तो हम लोग फिबोनाची यूज नहीं करेंगे क्योंकि ALL TIME HIGH के पास नहीं था मार्केट इस वाले रैली के टाइम पे। So now I will, uh, show you some, uh, moves in Tata Power. Tata Power आपको पता होगा बहुत अच्छा मोमेंटम देकर आया है अभी रिसेंटली एंड, uh, काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी एक टाटा पावर के अंदर बनी थी। तो ये भी एक साइडवेज टाइप का मार्केट है गाइस, एंड यहाँ पर फिर से एक रेंज बनी which was this range.
ये एक प्रॉपर मार्केट के अंदर रेंज बनी थी एंड इस रेंज के बन जाने के बाद में अच्छे खासे अपसाइड के मार्केट में आपको टारगेट्स भी मिल गए थे, राइट। सो ओवर हियर कैसे यूज करना है अब इसको, जस्ट सी, ये साइडवेज पूरा का पूरा मार्केट है, this is a proper sideways range. इस रेंज का ये हाई है, ये इस रेंज का लो है, तो इस हाई से इस लो पर मेरे को उल्टा अप्लाई करना है फिबोनाची को। So I just apply it like this and now next day market ने 1.328 को ब्रेक करा। अब ये आ, इसके अंदर स्टॉक्स के अंदर यहाँ पर आप जो भी बनाओगे that should be, जो भी आप एक्स्ट्रा बफर का जो हमने जोन बनाया था, जैसे 60 पॉइंट का था banknifty के अंदर, तो यहाँ पर 0.1% का आपका होना चाहिए, 0.1% का बफर जोन होना चाहिए आपका इन केस ऑफ स्टॉक्स। तो यहाँ पर अगर मैं 0.1% गिनता हूं, 0.1% यहाँ से will be this and this, तो लगभग लगभग ये आपकी एक रेंज बन के निकलेगी। तो 0.1% का आपको जोन बना लेना है up and down, and then you have to take a trade on this. यहां पर ब्रेकआउट आता है, यहां पर आप बाय करोगे, this will be your target 1 and this will be your target 2। यहां पर अप्लाई क्यों नहीं करेंगे, because previous day market was trending. तो इस तरीके से फिर से हमको फिबोनाची ने हेल्प कर दी। That's how you are going to use Fibonacci extension when the market are, markets are at an all-time high kind of a situation. All right, अब वापस से हम लोग आते हैं। अब तो over here there is nothing to show. ICICI bank में आते हैं बिकॉज इसने भी अभी रिसेंटली अपना all time high level break करा है। ओके, सो यहाँ पर भी एक sideways type of a situation है। This is the high, ये वाला पॉइंट हाई है, ये वाला पॉइंट लो है, आप सब देख सकते हो, you all can also see. So again 0.1% का मैं रेंज लेता हूं तो लगभग लगभग ये हमारी रेंज बनेगी, that would be the range, right. Again आज मार्केट कहां पर आया, गैप अप ओपन हुआ बट 0.328 के नीचे हुआ, ये ब्रेकआउट आता है, जैसे इस लेवल का बाय करेंगे ये हमारा टारगेट रहेगा। टारगेट हिट हुआ, मार्केट ने रीटेस्ट लिया, लोअर हाइज बना रहा है, ब्रेक करता है, सेलिंग आएगी। सो अगेन मार्केट ने इस लेवल से रिट्रेसमेंट या एक सेलिंग प्रेशर लिया। इस तरीके से आपको ALL TIME HIGH STRATEGY को यूज करना है। फॉर मोर इंफॉर्मेशन आप डिस्क्रिप्शन को रेफर कर सकते हो, वहां पर मैंने इसको इन डिटेल एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश करी है कि आपको इस स्ट्रैटेजी को यूज कैसे करना है। ओके, फिर भी अगर आपको कोई डाउट आता है तो मेरे Instagram चैनल, Instagram पेज का जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां पर डीएम करके अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो and I will reply to those questions as soon as possible. All right, okay guys, now moving on. ये तो हो गई हमारी एटीएच की बात। इसको रिवर्सल में कैसे यूज करना है सर?
लेट्स से एक अप ट्रेंड चल रहा है एंड सडनली क्या होता है, मार्केट में सेलिंग प्रेशर आ जाता है। इन दिस सिचुएशन ये ट्रेंड के नीचे अगर आपको कोई एरिया ही नहीं दिख रहा, आपको कोई प्राइस एक्शन लेवल ही समझ में नहीं आ रहा, तो क्या करें सर? तो आप फिबोनाची को यूज करके, एक्सटेंशंस को यूज करके ट्रेंड के साथ साथ एक्सटेंशन, एक्सटेंडेड टारगेट, ट्रेंड खत्म होने के बाद भी रिवर्सल में आप टारगेट्स निकाल के रख सकते हो। I will just show you some examples, which, which stock reversed recently, कौन सा स्टॉक पलटा था। ऑल राइट, इस स्टॉक को ही ले लेते हैं guys, this is Eicher Motors. So यहाँ पर एक मेरे को यहाँ पर अप ट्रेंड दिख रहा है, right, this is an up trend. So यहाँ पर क्या हुआ, ये बन गए मेरे सारे फिब लेवल्स। ऑल राइट, अब ओवर हियर मैंने आपको क्या सिखाया था फिबोनाची में, रिट्रेसमेंट्स में, कि जैसे ही ये एरिया ब्रेक होता है 0.5 से 0.618, ये बहुत क्रूशियल डिमांड एरिया होता है, राइट, ये काफी क्रूशियल डिमांड जोन होता है। अगर ये ब्रेक हो जाता है तो कोई चांस नहीं है मार्केट का ट्रेंड वापस कंटिन्यू होगा, बट स्टिल हम इसको as a last level of defence target 1 हम लोग रख लेते हैं। अगर यहाँ से रिवर्सल आता है तो एग्जिट कर देते हैं हमारी, अ, रिवर्सल पोजीशंस को। तो ओवर हियर आपको अप्लाई करना है एज पर जैसे हम फिबोनाची को अप्लाई करते हैं, अगर अप ट्रेंड है तो low to high, okay, all time high की तरह हाई टू लो या उल्टा अप्लाई नहीं करना, सीधा अप्लाई करना है। अब जैसे ही मैंने इसको सीधा अप्लाई करा तो नीचे की तरफ फिर से लेवल्स आ गए। अब इन लेवल्स का यूज करके मेरे को एक्स्ट्रा टारगेट्स मार्केट देगा। लेट्स सी, यहाँ पर मेरी शॉर्ट पोजीशन बनी, राइट, जैसे ये 618 ब्रेक हुआ, so this, this is the point where I will sell. यहाँ पर मेरा एक स्टॉप लॉस लगेगा छोटा, this will be my target 1, this will be my target 2। And चलो हम लोग मान लेते हैं कि आपने ये प्राइस एक्शन लेवल भी बना दिया। अब इसके बाद क्या, इसके बाद क्या, इसके बाद आपको टारगेट्स कैसे मिलेंगे? इसके बाद आपको ये जो लोअर लेवल पर ये फिबोनाची मिल रहा है, अगेन इसका वही 0.1% की रेंज बना करके टारगेट एंड स्टॉप लॉस आप लगा सकते हो। इसको आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के लिए भी यूज कर सकते हो। ये आपका टारगेट हो गया एंड इसी तरीके से आप अपने टारगेट को ट्रेल करते गए, करते गए, करते गए एंड आपको इतना बड़ा टारगेट मिल गया। अब क्योंकि ये भी ब्रेक हो गया तो नेक्स्ट टारगेट क्या है, ये वाला। तो once you are going for this target, आपका स्टॉप लॉस ट्रेल हो गया, कहां पर आ गया, एट दिस पॉइंट। ओके, इस तरीके से आप फिबोनाची के रिवर्सल्स को भी यूज कर सकते हो। I just show you a couple of more examples. So, uh, let's talk about this place guys. इस जगह की बात करते हैं। ये हाईएस्ट पॉइंट है एंड ये लोएस्ट पॉइंट है of the trend, right, high and low of the trend मैंने आपको बता दिया। अब यहां से क्या होता है, फाइव ये ब्रेकआउट आया, यहां पर हम लोग बाय करते हैं with this stop loss, target 1, target 2 and then target 3 क्या होगा हमारा 1.328 का लेवल। सो इसमें भी 0.1% की रेंज होगी, so this will be the range. तो यहां पर भी हमारा अगेन टारगेटेड हुआ एंड मार्केट ने एग्जैक्टली यहां से एक रिट्रेसमेंट दिया, वापस अप ट्रेंड कंटिन्यू करा, फिर से यहाँ पर एक 0.1% की हम लोग अगर रेंज बनाते हैं Just a second guys, ये हम लोग 0.1% की अगर रेंज बनाते हैं तो लगभग लगभग यहाँ पर भी हमारा टारगेट हिट हो गया एंड फिर मार्केट में रिवर्सल आया। सो फिबोनाची के रिवर्सल्स के लिए भी आप, ट्रेंड रिवर्सल्स के लिए भी आप एक्स्ट्रा टारगेट्स के लिए, ट्रेंड रिवर्सल के एक्स्ट्रा टारगेट्स के लिए आप फिबोनाची को यूज कर सकते हो। आई होप आप लोगों को ये स्ट्रैटेजी समझ में आई है। अगर नहीं आई तो वीडियो को एक बार और देखो, फिर भी कोई डाउट आता है feel free to DM me, I will answer your questions on Instagram. And ज्यादा ही नहीं मेहनत करनी Instagram पर जाने की, तो नीचे कमेंट करके अपने क्वेश्चन को पूछो, I will answer them personally myself. इसको और बैक टेस्ट आप कर सकते हो स्ट्रैटेजी को, ताकि आपको कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो एंड लाइव मार्केट में उसके बाद यूज करना स्टार्ट भी कर सकते हो। ऑलराइट।